Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे aam ki kadhi। बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी ये। मैं ऐसा तरीका बता, बनाना आपको बताऊंगी जिससे कढ़ी फटती भी नहीं है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने एक बर्तन में पहले से ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम डालेंगे मेथी। आधा चम्मच से कम हमने मेथी डाला है। इसके बाद हमने यहाँ पर चार पांच लहसुन को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हींग। तो हमें थोड़ा सा आधा चम्मच इसमें हींग डाल देना है और इसे फ्राई कर लेना है कुछ सेकंड के लिए। इसके बाद मसाला में हमने आठ दस कली लहसुन का छील कर लिया है और स्वाद अनुसार मिर्च और एक चम्मच हल्दी हमने थोड़ा सा पानी डालकर इसका पेस्ट बना लिया है। तो इसे हम डाल देंगे। हल्दी लहसुन मिर्च का पेस्ट हमने जो बनाया था उसे हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए भून लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट कढ़ी बनती है। इसके बाद हमने यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे हम एक मिनट के लिए ढक देंगे लो मीडियम फ्लेम पर। इसके बाद हमने यहाँ पर ये कच्चा ये छोटे-छोटे जो खट्टे आम होते हैं उसे हमने इसे छील कर कट कर लिया है। आप छोटे बड़े टुकड़े में जैसा आपको पसंद हो वैसा इसे कट कर सकते हैं। मैंने इसे एक आम में हमने सिर्फ तीन टुकड़े कट किए हुए हैं। आपको जैसा पसंद हो उस हिसाब से छोटे बड़े टुकड़े कट कर सकते हैं आम के। तो यहाँ पर हमने एक मिनट तक इसे ढक दिया था मसाले को। अब इसे खुला ही हम एक मिनट तक और भूनेंगे। इस तरह से हमें भून लेना है मसाले को। तो मसाला जैसे भुन जाएगा हम इसमें आम डाल देंगे। इस तरह से आम डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो नमक हमने सबसे पहले ही डाल दिया है, इससे कढ़ी हमारी फटती नहीं है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो आम को भी ऐसे भून के एक मिनट के लिए ढक देंगे हम। इसके बाद हमने यहाँ पर बेसन लिया है। एक कटोरी बेसन में हमने चार कटोरी पानी डालकर इसे अच्छे से घोल लिया है। इसका लम्स ख़त्म होने तक हमने इसका घोल तैयार कर लिया है। तो एक कटोरी बेसन के लिए आप चार कटोरी पानी डालकर इसे अच्छे से घोल लें इस तरह से। तो हमने यहाँ पर बेसन का घोल तैयार कर लिया है। ये देखिए एक भी लम्स नहीं है बेसन में। तो इसी तरह से घोल तैयार कर लेना है। इसके बाद हमने यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे ढक दिया था लो मीडियम फ्लेम पर। इसका ढक्कन हटा के हमें अच्छे से भून लेना है। खुला ही हम इसे फिर से भूनेंगे दो मिनट तक, ताकि मसाला अच्छे से पक जाए और तेल छोड़ दे। तो यहाँ पर मसाला अच्छे से भून रहा है, ये देखिए।
तो यहाँ पर हमने मसाले को अच्छे से भून लिया है, मसाला तेल छोड़ने लगा है। ये देखिए बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी ये कढ़ी, आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर हमने जो बेसन का घोल तैयार किया था इसे एक बार ऐसे चम्मच से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसे मसाले में डाल देंगे। तो यहाँ पर हमें और पानी डाल देना है इसमें। तो एक कटोरी बेसन के लिए आप कम से कम आठ कटोरी पानी ज़रूर डालें। अगर आपको पतली कढ़ी पसंद है तो, अगर थोड़ा सा थिक कढ़ी पसंद है तो एक कटोरी बेसन में छः से सात गिलास पानी, जिस बर्तन से आप बेसन ले रहे हैं उसी बर्तन से आप एक कटोरी ले रहे हैं तो एक कटोरी बेसन के लिए आप आठ कटोरी पानी डालें। थिक पसंद है तो छः से सात कटोरी पानी डालें। तो इस तरह से हम इसे पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे और हाई फ्लेम कर देंगे। इस तरह से कढ़ी में उबाल आ गया है हाई फ्लेम पर। ये देखिए इस तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है, कढ़ी में उबाल आ गया है। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे। तो इस तरह से हमें लो फ्लेम पर इसे आठ से दस मिनट तक कढ़ी को पका लेना है। तो यहाँ पर हमें इसे बीच-बीच में चलाते हुए लो फ्लेम पर, बेसन जितना अच्छा से पक जाता है कढ़ी हमारी उतनी ही स्वादिष्ट बनती है। तो हमें इसे लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट ऐसे खुला ही पकने देना है, इसे ढकना नहीं है। तो यहाँ पर हमने इसे आठ मिनट तक पका लिया है कढ़ी को। इसे आपको बीच-बीच में चलाते रहना है। तो इस तरह से आठ मिनट कढ़ी पक गई है। अब हम इसमें पकौड़ी डाल देंगे। तो पकौड़ी अगर आपको पसंद है तो आप इसमें डालिए, नहीं पसंद है तो बिना पकौड़ी के भी आप इसे बना सकते हैं। पकौड़ी को हम डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट तक फिर से इसे पकने देंगे। इस तरह से हमने इसे मिक्स कर दिया है। अब इसे खुला ही दो मिनट तक और पकने देंगे। इससे पकौड़ी में अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा कढ़ी का और पकौड़ी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने दो मिनट तक पकौड़ी को पका लिया है। अब यहाँ पर हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। कढ़ी बनकर रेडी हो गई है। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ये देखिए कढ़ी बिल्कुल भी फटी नहीं है, बहुत ही परफेक्ट बनी हुई है। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया से ऐसे गार्निश कर देंगे। ये देखिए इस तरह से गार्निश कर देने से हमें देखने में बहुत अच्छी लगती है कढ़ी। तो हमें इसे थोड़ा सा धनिया डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। ये देखिए कच्चे खट्टे aam ki kadhi बनकर रेडी हो गई है।
For watching.